अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूं आर्टी टेली प्राइम के इस अध्याय में आप जानेंगे नया वाउचर टाइप क्रियेट करना और उस पर वाउचर क्लास लगाना साथ ही बताएंगे कि वाउचर क्लास का उप्योग करके आप पर्चेज और सेल्स पिल को बनाने में लगने वाले समय को कैसे कम कर सकते हैं ये एक बहुत ही उप्योगी वीडियो है और इसे अच्छे से समझने के लिए अंध तक ध्यान से जरूर देखें यहां हम आपको अपना एक सेल्स पिल बता रहे हैं और इसी बिल के आधार पर हम कुछ अन्य बातों के साथ वाउचर क्लास के उप्योग के बारे में बताएंगे जिससे आप वाउचर बनाते समय अपना कीमती समय बचा सकें ध्यान से देखिए यदि आपको इसी टाइप का एक सेल्स बिल किसी कस्टमर को बना कर देना हो तो आपको एक एक करके किस क्रम में पुरा वाउचर बनाना होगा देखते हैं अभी हम गेटवे अफ टैली पर हैं वाउचर के लिए वी प्रेस करेंगे अब सेल्स वाउचर के लिए एक एक प्रेस करेंगे ये देखिए करसर तारीख पर आ रहा है वाउचर बनाने के लिए सबसे पहले हम तारीख बिदलते हैं अब बान लीजिए हम किसी एक ही तारीख में 100, 200 या इससे ज्यादा बिल बनाने वाले हैं तो हमें उन सभी की तारीख बदलने की जरुरत तो होती नहीं है पर फिर भी हमारा करसर हर बार तारीख के फिल्ड पर आ जाता है और फिर हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ते हैं तो यहां पर सवाल यह उठता है कि जब हम एक ही तारीख में बिल बनाने वाले हैं यानि हमें तारीख बदलने की जरुरत नहीं है तो हमारा करसर हर बार तारीख फिल्ड पर आए ही क्यूं उसकी जगह यदी ऐसा हो कि हम वाउचर उपन करें और करसर तारीख की बजाए सीधे पार्टी अकाउंट नेम पर आ जाए तो समय तो बचेगा पर बहुत थोड़ा सा पर जब हम दिन में 100, 200 या इससे ज्यादा बिल्स बनाने वाले हैं तो ज़रूर कुछ समय बचेगा आएए पहले हम यह सेटिंग कर लेते हैं उसके लिए हम F12 की प्रेस करेंगे अब शो मोर कॉन्फिगरेशन पर जाएंगे और इसे यस कर देंगे ऐसा करते ही कुछ और आप्शन दिखाई देंगे हम डाउन एरो की से नीचे जाएंगे यहाँ Skip the date field during voucher creation ओप्शन दिखाई पड़ेगा जो कि अभी no है हम इसे yes कर देंगे और इस window को save कर लेंगे आए अब फिर से voucher open करके देख लेते हैं यह देखिए अब cursor date field पर नजाकर सीधे party account name पर आ रहा है यानि एक step कम हो गई है अब हमें जब भी किसी दिन का पहला बिल बनाना होगा हम एक बार F2 की प्रेस करके तारीख बतल लेंगे और अब हम कितने भी बिल्स बनाएं तारीख पर करसर नहीं आएगा अब हम इसे लग करना होगा party account name यहाँ पर तो बहुत ही कम लेजर्स दिखाई पड़ रहे हैं पर मान लीजिए यहाँ 500 या 1000 लेजर्स होगे जिसमें suppliers के लेजर्स भी होंगे customers के लेजर्स भी होंगे और इनके साथ ही अन्य और कई लेजर्स भी दिखाई पड़ेंगे ऐसे में मान लीजिए आपको कोई ऐसा लेजर्स सिलेक करना हो जिसका नाम आपको ठीक से याद नहीं आ रहा हो तो आपको इन 500 या 1000 लेजर्स में उसे ढूणने में बहुत समय लगेगा लेजर ढूणने में कम समय लगे उसके लिए यहां से हम ऐसे ledgers हटा सकते हैं जिनकी हमें sales voucher में जरुरत नहीं होती है और सिर्फ ऐसे ledgers ही यहां पर रखें जिनकी हमें यहां जरुरत होती है जैसे customers के ledgers, cash और bank के ledgers और इस तरह से जब यहां ledgers कम होंगे तो आप इस list में से कम समय में अपनी जरुरत का नाम ढूंड सकेंगे अनावश्यक ledgers हम voucher class की सहायता से हटा सकते हैं यह हम इसी वीडियो में आगे समझेंगे अभी हम आगे बढ़ने के लिए दीपक ट्रेडर्स का ledger सिलेक कर रहे है इसके बाद हमें सिलेक करना होता है sales account voucher class बनाने से हमें इसे भी सिलेक करने की जरुरत नहीं होगी इसके बाद हम customer को जो item बेच रहे होते हैं एक-एक करके उन्हें सिलेक करना होता है ध्यान दें ये item हर बिल में अलग-अलग ही होंगे हम यहाँ पर sample बिल के अनुसार दो item सिलेक कर रहे हैं item सिलेक करने के बाद अब हमें बिल के अनुसार ये सभी ledgers भी एक-एक करके सिलेक करना होंगे यहाँ बिल में आप जो discount, additional charges जैसे packing charges, fret और rounding off के ledgers देख रहे हैं इन्हें कैसे बनाते हैं और इनका उपयोग किस तरह से करते हैं उस बारे में हम आपको इसके पहले वाली वीडियो उसमें detail में बता चुके हैं voucher class बनाने से ये ledgers आपको voucher बनाते समय सिलेक करना नहीं होंगे यह आपको पहले से ही voucher में दिखाई पड़ेंगे बस आपको fill in the blank की तरह इन में percentage या amount डालना होगा वो भी इसलिए क्योंकि हम हर bill में ये सभी amount एक जैसे तो रखते नहीं हैं ये अलग-अलग ही होते हैं इसके बाद हमें cgst और sgst के ledgers या हो सकता है इनके स्थान पर igst का ledger सिलेक करना पड़ेगा वाउचर क्लास बनाने के बाद ये भी हमें सिलेक करना नहीं होंगे ये जरूरत के हिसाब से अपने आप आजाएंगे और tax भी अपने आप calculate हो जाएगा और सबसे आखिर में है round off इसका ledger भी हमें सिलेक नहीं करना पड़ेगा ये ledger भी अपने आप यहाँ पर आजाएगा और bill का amount भी round off हो जाएगा संक्षिप में हम कह सकते हैं कि voucher class बनाने से हमें voucher बनाते समय मुख्य रूप से सिर्फ party name और items के अलावा कुछ भी सिलेक करना नहीं होगा बाकी सब automatically हो जाएगा टैली ने voucher class को मुख्य रूप से purchase और sales voucher को बनाने में लगने वाले समय को कम करने और voucher को सरल और आसान तरीके से बनाने के लिए ही दिया है और इस voucher class को बनाना भी बहुत आसान है आएगे देखते हैं नया voucher type create करना और उस पर voucher class लगाना यहाँ नय voucher type का मतलब है तैली में पहले से ही बने हुए receipt, payment, sales, purchase, इत्यादी vouchers की तरह ही कोई नया voucher बनाना उसके लिए हम C press करेंगे यहाँ accounting masters में voucher type पर जाकर enter press करेंगे voucher type creation screen आएगी यहाँ name में हम जिस नाम से नया voucher type बनाना चाहते हैं वो नाम type करेंगे हम नाम दे रहे हैं GST Cells, आप अपनी जरूरत के नुसर कोई भी नाम दे सकते हैं Select type of voucher के आगे हमें list of voucher types में से वो नाम सेलेक करना है जिस type का voucher हम बनाना चाहते हैं यहाँ पर एक बाद ध्यान रखें यह उन vouchers के नाम हैं जो टैली ने हमें पहले से ही बना कर दिये हैं इसमें से हम जो भी voucher type सेलेक करेंगे नया voucher by default उसी के अंदर बनेगा हम सेल सेलेक कर रहे हैं क्योंकि हम यह voucher सेल्स के लिए ही बना रहे हैं अब एंटर प्रेस करते हुए सीधे name of class पर आ जाएंगे हम जिस नाम से voucher class बनाने वाले हैं यहां उसका नाम टाइप करेंगे हम GST सेल्स ही टाइप कर रहे हैं आप अपनी जरूरत अनुसार कोई दूसरा नाम भी टाइप कर सकते हैं अब एंटर प्रेस करेंगे यह देखिए एंटर प्रेस करते ही वाउचर टाइप class की स्क्रीन आ रही है इसमें सबसे उपर class का नाम भी दिखाई दे रहा है हम एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे यह वाउचर हम सेल्स के लिए उप्योग करने वाले हैं इसलिए default accounting allocations for all items in invoice के नीचे ledger name में sales account सेलेक करेंगे और फिर enter प्रेस करके आगे बढ़ेंगे अब हम additional accounting entries में ledger name पर आ गए हैं यहां list of ledger accounts देखने के लिए space bar प्रेस करेंगे अब यहां से हम additional ledgers जासे discount, packing charges, freight, cgst, sgst, igst और round off इत्यादी जो भी यहां add करना है उस सब एक एक करके सिलेक कर लेंगे इन सबी ledgers को कैसे बनाते हैं और इनका क्या उप्योग है यह हम आपको इस वीडियो के पहले वाली वीडियो में डीटेल में बता चुके हैं तो आईए एक एक करके हम अपनी जरूरत के सभी ledgers यहां पर add कर लेते हैं ध्यान रखें आपको जिन ledgers की जरूरत हो उन्हें ही सिलेक करें और जिनकी जरूरत ना हो उन्हें छोड़तें सबसे पहले हम discount allowed on cells सिलेक कर रहे हैं ऐसा करते ही एक छोटी window calculation methods के नाम की आ रही है इसमें बहुत सारे options दिखाई पड़ रहे हैं इसमेंसे हम आपको discount के लिए जो उप्योगी हैं वो समझा देते हैं यदि आप सभी बिल में किसी निशित प्रतिशत से discount देना चाहते हैं तो यहां on total cell सिलेक कर लें इसके बाद value basis वाले column में हम जिस प्रतिशत में discount देना चाहते हैं वो minus लगा कर type कर देंगे जैसे हम सभी बिल में 2 प्रतिशत से discount देना चाहते हैं तो यहाँ माइनस 2% टाइप करेंगे, इसके बाद rounding method में not applicable रहने देंगे और आगे बढ़ जाएंगे, जैसा कि अभी हमने बताया, यदि हम इस तरह करते हैं, तो जब भी हम कोई sales bill बनाएंगे, automatically 2% discount bill में कम हो जाएगा, हम bill में ऐसे किसी निश्यत percent से discount नहीं देना चाहते हैं, इसलिए backspace से पापस आ गए हैं, दूसरा है as user defined value, हम इसे select कर रहे हैं, ये इसलिए क्योंकि सभी bill के लिए हमारा कोई एक discount निश्यत नहीं है, इसका निर्णय हम अपनी ज़रुरत के हिसाब से हर bill में ही करेंगे, अब हम enterprise करते हुए अगली line में आ गए हैं, यहां हम पहले की तरह packing charge और fret के laser select कर लेंगे, और इन दोनों में भी calculation method में as user defined value ही select करेंगे, ध्यान रखें यदि आपको कोई नया laser add करना है जो की बना हुआ नहीं है, तो आप यहीं alter और C की इसको प्रेस करके उसे बना सकते हैं, अब हम CGST का laser select करेंगे, यह देखिए जैसे ही हमने CGST select किया, type of calculation में GST अपने आप आ गया है, यानि टैली को मालूम है कि यहां GST calculate करना है, और इसी तरह हम SGST और IGST के laser भी select कर लेंगे, सबसे आखिर में हम round off का laser select करेंगे, और यहां calculation method में से as total amount rounding select करेंगे, क्योंकि हम bill के total amount को round off करना चाहते हैं, अब यहां list of rounding method में से normal rounding select कर लेंगे, और rounding limit में one type करेंगे, round off के बारे में हम detail में अपनी वीडियो 89 में बता चुके हैं, अब इस screen को accept कर लेंगे, और इस screen को भी accept कर लेंगे, चलिए अब हम अपने ही प्रदेश के एक customer दीपक ट्रेडर्स का इसी तरह का एक sales bill बना लेते हैं, उसके लिए पहले हम V प्रेस करेंगे, फिर F at प्रेस करेंगे, यह देखिए change voucher type की screen आ रही है, जिसमें हमें list of voucher type में दो नाम दिखाई पड़ रहे हैं, एक sales voucher है, जो अभी तक हम अप्योग करते आए हैं, और दूसरा वो है, जो अभी हमने GST Cells का बनाया था, हम इस पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं, यह देखिए ऐसा करते ही voucher class list आ गई है, इसमें यदि हम not applicable select कर लेंगे, तो cells का सामाने voucher उपन हो जाएगा, हमें GST Cells class चाहिए, इसलिए हम GST Cells पर जाकर इंटरप्रेस कर रहे हैं, यह देखिए, ऐसा करते ही हमारे सामने GST Cells voucher उपन हो गया है, और इसमें voucher class के सामने GST Cells भी लिखा हुआ आ रहा है, सबसे पहले हम party का नाम select कर लेते हैं, इसके बाद हमें Cells account select करना होता है, पर हमने voucher class बनाते समय ही Cells account select कर लिया था, इसलिए अब यहाँ उसे select करने की जरुरत नहीं है, अब हम items select कर लेते हैं, यह देखिए, हमने voucher class बनाते समय जो legers add किये थे, वो सभी यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, इन में से कुछ के आगे तो अपने आप amount भी calculate होकर आ रहा है, और कुछ में हमें डालना होगा, हम एक एक करके discount, packing charge और freight का amount टाइप कर रहे हैं, यह देखिए, जैसे जैसे हम कोई amount डाल रहे हैं, यहाँ cgst और sgst का amount अपने आप change हो रहा है, इस bill में cgst और sgst इसलिए आ रहा है, क्योंकि यह bill हमारे ही प्रदेश, यानि intra-state cell का है, जिसे हम local cell भी कहते हैं, यह देखिए, यहाँ round off का leisure अपने आप आ रहा है, और इसने bill amount को भी round off कर दिया है, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ एक warning आ रही है, इसका कारण यह है कि sales voucher में हम यह reference number पहले उप्योग कर चुके हैं, इसके बारे में हम आगे की वीडियो में समझाएंगे, अभी हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं, अब इस voucher को save कर लेते हैं, अभी हमने जो बिल बनाया, उसका प्रिंट प्रिव्यू देख लेते हैं, यह देखें, प्रिंट प्रिव्यू में voucher क्लास लिखा हुआ नहीं है, यह normal sales बिल की तरह ही है, और बिल बनाते समय हमने CGST और SGST के लेजर्स के साथ, IGST का लेजर्स भी देखा था, पर इसमें IGST का लेजर्स नहीं है, क्योंकि जिस लेजर्स के आगे amount नहीं होता, वो प्रिंट में नहीं आता है, यह एक बात और ध्यान रखें, हमने नया voucher बना कर उसका उप्योग किया है, इसलिए यहाँ invoice number 1 आ रहा है, आगे जब आप इस voucher का उप्योग करेंगे, तो उसमें इसके बात के नंबर्स आएंगे, चलिए अब हम अपने customer वासू ट्रेडर्स का भी इसी तरह का एक sales bill बना लेते हैं, बस यहाँ उसे discount नहीं दे रहे हैं, देखिए यहाँ CGST और SGST की जगह अपने आप IGST calculate हो गया है, यहाँ IGST इसले calculate हुआ है, क्योंकि यह bill हम अपने प्रदेश के बाहर, यानि interstate cell का बना रहे हैं, जिसे हम out of state cells भी कहते हैं, आएब हम इसे save कर लेते हैं और इसका print preview देख लेते हैं, जैसा कि हमने आपको नया voucher type voucher class लगा कर बनाना बताया, ठीक उसी तरह आप cells, purchase या अन्य कोई भी voucher type voucher class के साथ बनाना चाहते हैं, तो बना सकते हैं, और यदि आप चाहें, तो tally में पहले से बने किसी voucher को alter करके, उसमें भी voucher class बना सकते हैं, आईए अब हम बात करते हैं point number two की, उसमें हम थे आपको बताया था, कि यदि आप चाहते हैं कि voucher बनाते समय, party account name के आगे, नाम सिलक करने के लिए जो list of ledger accounts आती है, उसमें सिर्फ cells voucher से संबंदित ज़रूरी ledgers, जैसे customers के cash और bank accounts ही दिखाई पड़ें, यानि ऐसे नाम जैसे कि supplier के नाम जिनकी cells voucher में ज़रूरत नहीं होती है, वो हट जाए और शेश बचे हुए नाम यहां रहें, ताकि नाम के लिस्ट छोटी होने पर आप कम समय में अपनी ज़रूरत का नाम ढून सकें, तो आएए समझते हैं कि ये काम कैसी कर सकते हैं, उसके लिए go to पर जाना होगा, अब यहां alter master पर जाकर enterprise करें, अब voucher type पर जाकर enterprise करें, list of voucher type में GST cells पर जाकर enterprise करें, यह देखिए voucher type alteration screen आ गई है, हम enterprise करते वे आगे बढ़ रहे हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, class के आगे GST cells लिखा है, और उसके नीचे exclude these groups, और include these groups, दो options दिखाई पड़ रहे हैं, हमें इन में से किसी एक का उप्योग करना है, exclude these groups से तात्पर्य है, कि आप जो group यहां select कर लेंगे, उन groups के अंडर में जो भी ledgers बने होंगे, वो voucher बनाते समय आपको list of ledger accounts में दिखाई नहीं पड़ेंगे, और आप चाहें तो इसकी जग़ include these groups में वो group से लेक कर सकते हैं, जिनके अंडर बने हुए ledgers आप voucher बनाते समय list of ledger accounts में देखना चाहते हैं, चलिए इसको एक practical के साथ अच्छे से समझ लेते हैं, पहले हम exclude these group में sundry creditors group से लेक कर लेते हैं, क्योंकि sundry creditors में हमारे suppliers के ledgers होते हैं, और sales bill बनाने में हमें उनके ledgers की जरुरत नहीं होती है, इसके बाद हम end of list से लेक कर लेंगे, और एक के बाद एक दोनों स्क्रीन को accept कर लेंगे, और अब escape की press करते हुए हम वापस voucher पर आ गए हैं, यह देखिए हमें GST sales voucher में list of ledger accounts में suppliers के ledgers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, आईए अब go to पर चल कर फिर से GST sales voucher को alter कर लेते हैं, अब हम exclude these group में कुछ भी नहीं ले रहे हैं, और उसकी जगह पर include these group में से वो group सेलेक कर रहे हैं जिनके अंडर बनी ledgers हम वाउचर में देखना चाहते हैं, जैसे sundry data, इसमें हमारे customers के ledgers होते हैं, इसी तरह हमें sales bill बनाते समय कई बार cash या bank के ledgers सेलेक करना होते हैं, जो की cash in hand और bank accounts groups के अंडर बने होते हैं, तो यहां हम sundry data, cash in hand और bank accounts group सेलेक कर रहे हैं, इसके बाद हम end of list सेलेक कर लेंगे, अब एक के बाद एक screen को accept कर लेंगे, और अब escape की press करते हुए वापस voucher पर चलते हैं, यह देखिए, अब sundry data, cash account और bank account groups के अंडर जो ledgers बने हैं, वो दिखाई पड़ रहे हैं, इसके अलावा दूसरे किसी भी group जैसे sundry creditors के अंडर बने ledgers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, सरल शब्दों में इन दोनों में से आप किसी भी एक का उप्योग करके, voucher में अपनी जरूरत के ledgers रख सकते हैं, और list को छोटा कर सकते हैं, लिस्ट छोटी होने से किसी भी ledgers को नाम से ढूढ़ना आसान हो जाता है, ध्यान रखे, voucher class में इस तरह से सिर्फ संबंधित ledgers रखने पर एक समस्या आ सकती है, वो समस्या क्या होगी वो समझ लेते हैं, प्राय हम sales voucher में अपने customers के ledgers ही select करते हैं, पर कई बार हम अपने जिन suppliers से माल खरिदते हैं, उन्हें माल बेशते भी हैं, और चूंकि हमने exclude these groups या include these groups के द्वारा suppliers के ledgers प्रतिबंधित किये हुए होते हैं, तो voucher बनाते समय यहां वो दिखाई नहीं पड़ते हैं, और जब यहां supplier के ledgers ही नहीं होंगे, तो आप उनका sales bill कैसे बनाएंगे, ऐसी स्थिती में supplier के bill बनाने के लिए आपको exclude these groups में से sundry creditors group हटाना होगा, या फिर include these groups में sundry creditors group जोडना होगा, या फिर पहले की ही तरफ exclude these groups या include these groups को blank रखना होगा, यहां पर एक और बात ध्यान रखें, नए voucher बनाने के बाद भी आप टेली में पहले से बने हुए voucher का उप्योग पहले अनुसार कर सकते हैं, तो दोस्तों, इस तरह से आप voucher class का उप्योग करके, sales और purchase bill बनाने में लगने वाले समय को कम कर सकते हैं, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, झाले सकते हैं,